हेलो एवरीवन, मैं हूं Faiz and welcome to our YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको तकिए के cover के ऊपर एक design बना करके दिखाएंगे जो सिर्फ आप तकिए के cover के ऊपर ही नहीं बल्कि बहुत सारे जगहों पर बना सकते हो, जैसे बेड cover के ऊपर, टेबल क्लॉथ के ऊपर और भी बहुत सारे अलग-अलग जगहों पे आप बना सकते हो। एक design को बहुत सारे जगहों पे आप बना सकते हो। अगर आप इसको ट्रेसिंग पेपर पे उतार लेते हैं तो उसको आप अलग-अलग जगहों पर भी बना सकते हो अलग-अलग तरीके से। देखिए, ऐसा नहीं है कि एक design को हम एक ही तरीके से बनाएंगे, उसको हम अलग-अलग तरीके से भर के भी बना सकते हैं, एप्लिक करके भी बना सकते हैं और भी बहुत तरह अलग-अलग तरीके से बना सकते हो। अगर आप इसको चाहें तो हैंड से भी बना सकते हो अपने तरीके से। इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब चलिए आपको बता दें कि सबसे पहले आपको क्या करना पड़ता है। सबसे पहले मेरी वीडियो को देखने के बाद आपको जो भी design है उसका स्क्रीनशॉट लेना पड़ता है और फिर आपको उसको ट्रेसिंग पेपर पे उतारना है। उसके बाद आपको क्या करना है, उसको पिनिंग करना है। पिनिंग करने के बाद आपको कपड़े के ऊपर छाप देना है। कपड़े पे छापने के बाद आपको इसमें मैंने वेलवेट का इस्तेमाल किया है, जो दिल शेप छोटे-छोटे लगाए हुए हैं उसको मैंने वेलवेट कपड़े से एप्लिक करके बनाया है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि छोटा वाला दिल शेप उसमें से बार-बार कपड़े के ऊपर छाप लेना है, जितना भी उसमें लगने वाला है, ठीक है। अगर वेलवेट पे आप बना रहे हैं तो वेलवेट साइड में आपको छापना है तो ज़्यादा सही रहता है, ठीक है। छापने के लिए मैं किरोसिन तेल और नील का इस्तेमाल करता हूँ, ठीक है। तो उसी तरीके से आप उस पर छाप सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, उसको काट लेना है, अच्छे तरीके से सफाई से काटना है, जो आपने लाइनें चलाई हैं उसी लाइन पे काटना है। उसके बाद आपको कपड़े को बिछा देना है, जो भी आपने जिस पे भी आपको बनाना है, बेड cover हो गया या तकिए cover हो गया, उसको आपको बिछा देना है। और उस पर आपको जो भी चिपकाने वाली चीज़ है, मैं ये इस्तेमाल करता हूँ जो अक्सर मैं एप्लिक में यूज़ करता हूँ। ये फेविकॉल की तरह होता है, लेकिन ये होता है स्टोन चिपकाने के लिए। तो उसका आप इस्तेमाल करके आप किसी भी पहले एप्लिक करने से पहले आपको उसके ऊपर चिपकाना पड़ता है, ठीक है। परफेक्ट शेप में आपको काटना है, जो भी design काटना है, और फिर आपको उसको कपड़े के ऊपर चिपका लेना है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह से बहुत सारे design आपको मिलते रहेंगे और साथ ही मैं बहुत जल्द लाइव आकर के आपको embroidery सिखाने वाला हूँ। आपके जो बहुत सारे सवाल होते हैं उनके जवाब भी दूंगा और आपको लाइव embroidery भी सिखाऊंगा बिल्कुल शुरू से। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि देखिए दोस्तों, मैं किसी को एक एक करके नहीं सिखा सकता, ठीक है। इसलिए मैं ऑनलाइन आकर के आपको सिखाना चाहता हूँ और आप में, मुझे पता है कि आप में से बहुत सारे लोग मुझसे embroidery सीखना चाहते हैं और मेरी वीडियो को देखने के बाद आपको सीखने की इच्छा और ज़्यादा बढ़ जाती है। इसीलिए मैं आपको बता दूँ, थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिए, बहुत दिन में, बहुत जल्द मैं लाइव आकर के आपको embroidery सिखाने वाला हूँ। अब चलिए इसको बताता हूँ किस तरीके से आप इसको बना सकते हो। सबसे पहले तो जो भी आपका कपड़ा है उसको चिपका लेना है, उसके बाद आपको उसको साइडों में चलानी है। हम क्या करते हैं, पहले एप्लिक वाला जो काम होता है उसको पहले कर लेते हैं, ठीक है। जितने भी आप एप्लिक वाले जो भी आपने चिपकाया है, फूल हो गया या फिर दिल शेप हो गया, कोई भी हो गया, उसको आप पहले चिपका लेना है और उसके बाद आपको embroidery करनी होती है। लेकिन यहाँ पे मैंने क्या किया है कि सबसे पहले जो भी पत्ती होती है और जो बचे हुए जो और भी जो धागे से काम है उसको मैं पहले कर लिया हूँ और जो एप्लिक वाला काम है उसको मैं बाद में किया हूँ, बस आपको दिखाने के लिए। हालांकि ऐसा नहीं करना पड़ता है आपको, हमेशा सबसे पहले आपको जो भी आपने कपड़ा लगाया है उसके साइडों में आपको चला लेनी है। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा अलग कर दिया हूँ। पहले मैं लगाता था आपको फूल पत्तियों में दो कलर ही लगाता था, लेकिन उसमें ग्रीन दोनों दोनों ग्रीन कलर ही थे। लेकिन इसमें मैंने क्या किया हूँ, एक येलो लगा दिया हूँ और एक साथ में लाइट ग्रीन है, ठीक है। इसका जगह आप और भी कोई कलर लगा सकते हो, वो भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। और जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ बनाने के लिए, वैसे ही आपको बनाना है। पत्तियों को बनाने के लिए हम साइड में थोड़ा सा फ्रेम को घुमा करके बना देते हैं और जो भी डंडियाँ होती है उसको हम बिल्कुल एक साइज़ में दो नंबर पे चौड़ाई लेकर के आपको बनाना है। अब आप मुझसे बार बार पूछते हो कि सर हर एक चीज़ का आप बताइए कि मेरे को पत्ती कितने नंबर पे बनानी है, डंडी कितने नंबर पे बनानी है, तो मैं आपको मैं बार बार बताते रहता हूँ कि देखिए अगर आपको डंडी बनानी है तो उसी हिसाब से आपको बनाना पड़ेगा। बड़ा फूल है तो ज़्यादा चौड़ा करके बनाइए और अगर फूल है छोटा सा फूल है तो आपको छोटा छोटी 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 डंडियाँ बनानी पड़ेगी, उसके लिए चौड़ाई भी आपको कम लेना पड़ेगा। तो उसी हिसाब से जिस हिसाब से आपका काम है उसी हिसाब से आपको चौड़ाई कम और ज़्यादा करनी पड़ती है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको मैं एक नंबर बता दूंगा और उसी नंबर पे आप बनाते रहोगे, ठीक है, ऐसा नहीं है। जो भी design होता है उसके हिसाब से हमको बनाना पड़ता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिएगा पत्तियों में मैं जब डंडी बनाता हूँ तो हल्का चौड़ाई दो नंबर करते करते जब मैं पत्तियों के अंदर ले जाता हूँ तो वहाँ पे कम कर देता हूँ, ठीक है। तो वहाँ पे हमको देखना पड़ता है कि जहाँ पे जो जो साइज़ की ज़रूरत है, जितने नंबर पे आपको बनाना है उतना ही नंबर पे आपको बनाना है, ज़्यादा उस पर फिक्स नहीं करना है आपको, ठीक है। फिक्स करने के लिए हम जब जिग जैग करते हैं ना, या फिर कोई एक काम है सीधी लाइन चलानी है उस पर हम फिक्स कर देते हैं तो वो अलग चीज़ है। लेकिन आपको जब भी design बनाना है इस तरीके से तो वो फिक्स नहीं होता है, ठीक है। जहाँ पे कहीं भी आपको डंडी पतली करनी पड़ती है, कहीं पे चौड़ी करनी पड़ती है, तो उसी हिसाब से बनता है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हमारा design कंप्लीट हो जाता है। और ये देखिए ये बहुत मेहनत करके मैंने बनाया था। इससे पहले वाला जो मैंने वीडियो अपलोड किया है परसों दो दिन पहले, उसमें मैंने ये दिल शेप का takiya बनाया था, ठीक है। तो अभी तक अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो जा करके ज़रूर देखिएगा। वीडियो के लास्ट में मैं इसका डाल दूंगा, तो वहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हो। साथ ही मैं डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक डाल दूंगा। बहुत ही अच्छा design है दोस्तों, आप एक बार ज़रूर बनाइएगा। दिल शेप के ऊपर इतना बेहतरीन design आपने यूट्यूब पर पहले नहीं देखा होगा, ठीक है। तो इसको ज़रूर बनाइएगा। और साइडों में मैंने क्या किया है, वेलवेट लगा दिया हूँ, ठीक है। अब अभी जो मैंने तकिए cover बनाया है उसके ऊपर ये वाला design है, इस तरीके से इस कंप्लीट होने के बाद दिखता है, ठीक है। फाइनल लुक जो हमारा इस तरीके से दिखता है। अगर आप इसमें कलर कुछ और लगाना चाहते हैं तो कलर कुछ और भी लगा सकते हैं, वो भी ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। अब ये मेरे पास जो कलर था उसके हिसाब से मैंने लगा दिया हूँ। वाइट कलर पे अगर आप बनाते हैं तो उससे भी ज़्यादा अच्छा लगेगा, या फिर रेड कलर पे बनाते हैं तो आप उसके जगह रेड की जगह वाइट कलर के कपड़े के ऊपर बना सकते हो, ठीक है।
यहाँ पे देखिए मेरा दिल शेप जो बनाया है मैंने, कितना अच्छा लग रहा है। हालांकि इससे व्यूज़ बहुत कम गए हैं, बहुत कम लोगों ने देखा है, ठीक है, क्योंकि इसका अपलोडिंग के टाइमिंग में थोड़ी सी गलत हो गई, इसलिए लेट से मैंने अपलोड किया था, इसलिए बहुत सारे लोगों ने अभी नहीं देखा है। इसलिए मैं इस वीडियो में इसको बता दिया हूँ कि इस design को भी आप चाहें तो देख सकते हो, ठीक है। बहुत अच्छा design है, एक बार जा कर के ज़रूर देखिएगा और आप इसको ज़रूर बनाइए, ठीक है। बहुत अच्छा design है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इस तरह से बहुत सारे वीडियो बहुत अलग-अलग design में लाता रहता हूँ, इसीलिए चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Thanks for watching. Hello everyone, मैं हूं Faiz and welcome to our YouTube channel. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको दिल शेप के ऊपर एक बहुत ही बेहतरीन design बना करके दिखाने वाले हैं। वैसे तो मैंने दिल शेप के ऊपर पहले भी बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो वीडियो के लास्ट में वो आपको दिख जाएंगे, वहाँ पे आप क्लिक करके उसको देख सकते हो। साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से भी जा करके आप देख सकते हो। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस design को किस तरीके से आप बना सकते हो। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर इसका आपको कॉपी करना है इस design को, तो वीडियो के लास्ट में मैं इसका एक फ़ोटो डाल दूंगा, जहां से आप इसको ट्रेसिंग पेपर पे उतार सकते हो देख करके। और ट्रेसिंग पेपर पे किस तरीके से बनाया जाता है उसके ऊपर मैं ये वाला वीडियो बना चुका हूँ, तो इसको जा करके आप देख सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो भी design आपको बनाना है उसको आपको ट्रेसिंग पेपर पे बना लेना है, क्योंकि हमें उसको कपड़े के ऊपर पहले छापना पड़ता है। कपड़े पे छापने के बाद आपको उसको फ्रेम लगा लेना है और फिर कौन-कौन से कलर मैंने इसमें लगाए हैं। अगर आपके पास वाइट कलर का कपड़ा है तो किस कौन-कौन से कलर लगा सकते हो आप, वो आप इस वीडियो में देख सकते हो। जो जो कलर मैंने इसमें लगाए हैं वो भी आप सारे कलर लगा सकते हो, उस design के ऊपर अच्छा लगेगा।